खरगोन जिले की भीकनगांव पुलिस ने वाहन चेकिंग के समय विद्युत पोल के एल्यूमिनियम तार चोरी करने वाले गिरोह के छह आरोपियों को गिरफ्तार किया, जिससे हड़कंप मच गया। हम आपको बता दें कि लंबे समय से सक्रिय गिरोह विद्युत विभाग के पोलों से एल्यूमिनियम के तारों को काटकर कबाड़ियों को बेचता था, जिसमें आरोपियों से करीब दो लाख रुपए का आठ क्विंटल छप्पन किलो एल्यूमिनियम तार जब्त किया। साथ ही पंद्रह लाख रुपए की एक आर्टिका और टेम्पो वाहन भी जब्त किया गया। खरगोन से जयंत गुप्ता की रिपोर्ट।
आज विद्युत विभाग के तार जो चोरी गए थे उसमें पकड़ा है, पूरा वो मामला क्या है?
ये फरियादी एमपीबी के जे ई बैरागी जी ने एक थाने पे शिकायत की थी कि कुछ इलेक्ट्रिक पोल से तार चोरी हुए हैं। रिपोर्ट पर से हमने अपराध पंजीबद्ध किया है और रात में जो है चेकिंग कर रही थी पुलिस, और चूँकि पहले से ही अधिकारियों के, हमारे वरिष्ठ अधिकारियों के निर्देश हैं कि संपत्ति संबंधी अपराधी और अपराधों पकड़ा धकड़ी के लिए लगातार पेट्रोलिंग और चेकिंग करें। इसी तारतम्य में रात में चेकिंग के दौरान एक आर टी ओ गाड़ी को चेक किया, जिसमें विद्युत का तार रखे हुए थे और जब चेक करने पर पाया कि तार के संबंध में उनके पास किसी प्रकार के कोई दस्तावेज़ नहीं है। पूछताछ पे उन्होंने जो बताया कि ये तार चोरी करके ला रहे थे और चोरी के होने पर हमने छः लोगों को इसमें गिरफ्तार किया और उनके पास से करीब साढ़े आठ क्विंटल विद्युत तार एल्यूमिनियम के और दो गाड़ियाँ, एक अर्टिगा गाड़ी है और एक छोटा हाथी गाड़ी जब्त किए हैं। आज आरोपियों को हमने न्यायालय पेश किया था, जिनमें से चार आरोपियों को जेल भेजा है और दो आरोपियों का पुलिस रिमांड लिया है। उनसे अभी पूछताछ की जा रही है।
सर, इसकी कीमत कितनी होगी?
इनकी करीब तार की कीमत होगी दो लाख रुपए और जो वाहन जब्त किए हैं उन वाहनों की कीमत होगी पंद्रह लाख के आसपास।
सर, भीकनगांव में जहां ये विद्युत चोरी इतनी बड़ी वारदात को अंजाम देने वालों को पुलिस ने पकड़ा है, पिछले कुछ दिनों से ताले टूटने की घटनाएं भी बहुत हो रही हैं, उसमें पुलिस नाकाम रह रही, क्या बात है?
देखिए, हम लोग लगातार जो है गश्त और पेट्रोलिंग कर रहे हैं और कुछ जगह नकबजनी की घटना हुई है और कुछ हमने पकड़ी भी हैं और आगे भी हम लोग प्रयास कर रहे हैं कि जो भी घटना हुई है उनको जल्द से जल्द हम लोग ट्रेस करेंगे और जो नकबजन है वो हमारी गिरफ्त में होंगे।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।